Hello everyone, welcome again to our YouTube channel NK MATHS। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम Geometry के वो सारे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं जो SSC CHSL 2022 के Tier 1 के पेपर में पूछे गए हैं। लेटेस्ट एग्जाम है एसएससी की तरफ से, आप एग्जाम डेट्स भी यहाँ देख सकते हो। मार्च 2023 में पेपर हुआ था, टोटल 36 शिफ्ट में पेपर आयोजित किया गया था, ठीक है। और इसमें Geometry के आपके 100 से अधिक क्वेश्चन पूछे गए हैं, जो कि लगभग आपको 3 या 4 अलग-अलग पार्ट्स में मैं कवर करने वाला हूं, ठीक है। और इस सीरीज का ये पहला पार्ट है, ठीक है, Geometry की, ठीक है। ऐसे ही और 3 पार्ट आएंगे, यानी कि टोटल 4 पार्ट्स होंगे Geometry की वीडियो के, जिसमें आपको टोटल लगभग लगभग 130 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। इससे पहले जो चैप्टर मैंने कर दिया है CHSL Tier 1 में पूछे गए क्वेश्चंस का सॉल्यूशन, वो मैं आपको बता देता हूँ। मैंने एसआई और सीआई कर दिया है, अलग-अलग नंबर सिस्टम कर दिया है, ठीक है, डिविजिबिलिटी बेस्ड क्वेश्चन किया है, परसेंटेज कर दिया है आपका, साथ में एवरेज कर दिया है, टाइम एंड वर्क कर दिया है। देखो कितने सारे टॉपिक्स मैंने कवर कर दिया है, ठीक है। साथ ही साथ प्रॉफिट एंड लॉस भी और डिस्काउंट भी कवर कर दिया है, इस ये भी 3 पार्ट्स में कवर हुए हैं, ठीक है। तो ये सारे आपके साथ में टाइम स्पीड डिस्टेंस भी मैंने कवर कर दिया है, ठीक है। टाइम एंड डिस्टेंस जो होता है ये भी मैंने ऑलरेडी इसका सोल्यूशन डाल रखा है अपने यूट्यूब चैनल पे। अगर आपने नहीं देखा है तो इन सब की प्लेलिस्ट बनी हुई है CHSL Tier 1 आ, इस नाम से, आप जा करके हमारे यूट्यूब चैनल NK MATHS पे ज़रूर से इन सबको देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए बाईलिंगुअल फॉर्मेट में तो आप ज़रूर से हमारा Telegram group NK MATHS join कर ले। साथ ही साथ आप किसी और इन्फॉर्मेशन के लिए मुझे Instagram पे NK MATHS आईडी पे सर्च करके और फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आप अपने डाउट भी शेयर कर सकते हैं डायरेक्टली मेरे पास, ठीक है। स्टार्ट करता हूँ पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है अपने पास, if PQ is a tangent of a circle touches the circle at Q with centre O and angle POQ is 75 degree, then what is the value of angle OPQ। तो सबसे पहले मैं एक सर्कल ड्रॉ कर देता हूं यहाँ पर, ठीक है। तो एक मिनट, देखो मैंने डायग्राम ड्रॉ कर दिया है यहाँ पर, सेंटर O है और ये टेंजेंट है PQ, ठीक है, Q पे टच कर रहा है। अब आपसे ये कह रहा है कि POQ का वैल्यू, POQ ये है अपने पास 75, ठीक है, और OPQ यानी कि ये बताना है आपको कितना होगा। ये आपको पता होगा कि जो टेंजेंट होता है ये हमेशा परपेंडिकुलर होता है किस पे, रेडियस पे, या फिर रेडियस टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है। अब OQ radius है और PQ क्या है, टेंजेंट है, तो ये 90 डिग्री होगा, तो ये कितना हो जाएगा आपका 90 माइनस 75, 15 डिग्री, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही आंसर है। त्रिभुज में जब दो कोण पता है तो तीसरा आप 180 में से इनको माइनस करोगे पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, the perimeter of two similar Triangles R S T and I J K are 64 centimeter and 56 centimeter respectively. If IJ is equal to 16 centimeter, then length of RS. देखो आपने ये चीज़ पढ़ा होगा कि दो अगर सिमिलर ट्रायंगल्स हैं तो उनकी साइड का रेशियो आप ले लो या फिर उनकी पेरीमीटर का रेशियो ले लो, पेरीमीटर इन द सेंस परिमाप, ठीक है, या फिर आप उनके परपेंडिकुलर्स का, ठीक है, परपेंडिकुलर्स का या हाइट का, ठीक है, इनमें से किसी का भी रेशियो अगर आप लेते हो तो वो हमेशा सेम रहता है, ठीक है। जैसे मान लो मैंने बोला कि पेरीमीटर का रेशियो हमें पता है, पेरीमीटर पहले का और पेरीमीटर दूसरे का, ठीक है, ये जो है ये इनकी साइड के रेशियो के बराबर आएगा। तो पेरीमीटर का रेशियो क्या है, एक का 64 है, एक का 56 है। साइड की बात करोगे तो एक का 16 है और एक का कितना है वो हमें बताना ही है। कैंसिल आउट कर लो तो ये 16 से कट जाएगा, 16 चौके चौंसठ और 4 से 14 चौके छप्पन, तो x की जो वैल्यू आएगी वो 14 आएगी। आसान क्वेश्चन था ये भी। तीसरे क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, एक चक्रीय चतुर्भुज यानी कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, that is M N O P, इसमें एम और ओ जो है वो सम्मुख हैं यानी कि अपोजिट एंगल्स हैं, तो ये दिया हुआ है, एम का वैल्यू पूछ रहा है। अच्छा देखो मान लो ये सर्कल है और इसमें ये मैंने बना दिया आपका quadrilateral, cyclic quadrilateral. Cyclic quadrilateral में क्या होता है, जैसे मान लो ये एम एन ओ पी, आपको पता है कि अपोजिट एंगल्स का सम इसमें 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो जैसे मान लो एम और ओ अपोजिट हैं तो यहाँ पे मैंने अपोजिट लिख दिया। अब टू एम जो है, नहीं नहीं कुछ गड़बड़ है, यहाँ पर टू ओ होगा, सॉरी, ठीक है, ये जो है ये टू ओ होगा, इंग्लिश में देख लो यहाँ पर टू ओ जो है वो थ्री एम के बराबर है, तो एम की वैल्यू पूछ रहा है। अच्छा बताओ एम और ओ का जो सम होगा, एम का और ओ का, ये कितना होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए। और एम हमसे पूछ रहा है तो मैं एम को ऐसे ही रहने देता हूँ और ओ के जगह पर क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से देखो अगर एंगल ओ लिखूं तो ये m by three M by two आएगा, आएगा यहाँ से, ठीक है। इस टू को इधर कर दें तो ओ के जगह पर मैं थ्री एम बाई टू लिख देता हूँ और इसको बस एम ही लिखते हैं, और ये 180 डिग्री, तो ये तीन और दो फाइव एम बाई टू, ये 180 आ गया। फाइव से कैंसिल आउट करोगे तो नाइन आ जाए, नाइन नहीं एक मिनट, दो से काटेंगे तब ना, फाइव से काटोगे थर्टी सिक्स आएगा और एम की वैल्यू थर्टी सिक्स का डबल सेवेंटी टू, यानी कि ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर है। आई होप कि आपको बात समझ आया होगा। अगला सवाल है अपने पास, कह रहा है कि A C is the diameter of the circle, B is point on the circumference if angle B A C is 40। तो ये तो 50 कोई भी बता देगा। मान लो एक सर्कल है, ए सी इसमें डायमीटर है और बी जो है वो सर्कल पे कोई पॉइंट है। अब यहाँ से इसको मिलाकर अगर आप ट्रायंगल बनाइएगा तो आपको पता होगा कि सेमी सर्कल में जो ट्रायंगल बनता है वो हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल बनता है।
यानी कि अर्धवृत्त में बना हुआ कोण समकोण होता है, ये आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर तो 90 आ गया, ठीक है, और आपको बी सी ए पूछ रहा है, यानी कि ये वैल्यू पूछ रहा है, और ये आपको दे ही रखा है 40, तो 90 में से 40 माइनस करो, ये 50 आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करें, एक त्रिभुज एबीसी है अपने पास, एम एन जो है वो बी सी के पैरेलल है और एम और एन जो है वो ए बी और ए सी पर पॉइंट्स हैं। एक चतुर्भुज का क्षेत्रफल आपको दिया है, ये दिया है, तो ये पूछ रहा है। डायग्राम पहले मैं ड्रॉ करता हूँ, देखिए ऐसा कुछ डायग्राम बनेगा। ये ट्रायंगल एबीसी हो गया और एम एन जो है वो पैरेलल टू बी सी हो गया, एम और एन ए बी और ए सी पे पॉइंट्स हैं, ठीक है। अब देखो चूंकि ये दोनों पैरेलल हो गया तो यहाँ से आप बात समझ गए कि बेस अगर पैरेलल है तो ट्रायंगल दोनों क्या होंगे, सिमिलर होंगे। It means triangle A M N ये सिमिलर होगा ट्रायंगल ए बी सी के, राइट। और दोनों सिमिलर हैं तो आपको पता होगा इनकी साइड का जो भी रेशियो निकलेगा, एरिया का रेशियो साइड के स्क्वायर के बराबर होता है। यानी कि मान लो मैं बात करूं area of triangle A M N और साथ में area of triangle A B C, तो ये किसके बराबर आएगा, ये इनकी साइड यानी कि एस वन और एस टू के रेशियो के स्क्वायर के बराबर आएगा। तो साइड का रेशियो यहाँ पर चार दिया हुआ है, देखो ए एन जो है अपने पास फोर है और एन सी क्या है, फाइव है। यानी कि अगर मैं पहले का साइड लिखूं, ये साइड लिखूं तो चार होगा और पूरा ए बी सी का साइड लिखूं तो ये चार और पाँच नौ होगा। इनका स्क्वायर करेंगे तो एरिया का रेशियो आ जाएगा, तो ये आ जाएगा सोलह और नौ में इक्यासी। और आपको एक एरिया दे रखा है, इसमें कौन सा एरिया दे रखा है, आपको ये वाला एरिया दे रखा है, ये जो चतुर्भुज है इसका। अच्छा ये बताओ इस चतुर्भुज के एरिया को हम कैसे निकाल सकते हैं? अगर मैं इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल के एरिया को माइनस करूं, ठीक है, तो इसका निकल जाएगा। यानी कि मान लो बड़े वाले ट्रायंगल में से अगर मैं ये रेड वाला पार्ट माइनस कर दूं तो क्या ग्रीन वाला पार्ट बचेगा? ट्रायंगल ए बी सी में से ट्रायंगल ए एम एन को अगर मैं माइनस कर दूं तो क्या ये चतुर्भुज का एरिया आएगा? आप बोलोगे बिल्कुल आ जाएगा। तो ट्रायंगल ए बी सी का एरिया मैंने यहाँ पर रेशियो में लिख रखा है कि सिक्सटीन है और पूरा ट्रायंगल ए बी सी है एटी वन, ये ए एम एन है और ये है ए बी सी। इनको अगर हम माइनस करेंगे तो ट्रायंगल ये जो चतुर्भुज है आपका एम बी एन सी, इसका एरिया आ जाएगा। माइनस करो, ग्यारह में से छः माइनस करोगे पाँच और ये सात में से एक माइनस करोगे छः, पैंसठ आ रहा है, लेकिन सवाल में ये एक सौ तीस है तो एक की वैल्यू कितनी हो गई दो, और हमसे ए एम एन पूछ रहा है यानी कि सोलह की वैल्यू पूछ रहा है, तो सोलह की वैल्यू कितनी हो जाएगी बत्तीस। ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन है, अभी तक जितने क्वेश्चन मिले हैं रिपीटेड ही हैं। ट्रायंगल एक्स वाई जेड में अंतः केंद्र यानी कि इन सेंटर आई है, Angle Y I Z is given 115 degree, then angle X sorry Y X Z. अच्छा, पहले मैं डायग्राम ड्रॉ कर लूँ। अच्छा देखिए, मान लो ये ट्रायंगल एक्स वाई और जेड हुआ और आई इसका इन सेंटर हुआ, तो आपने इन सेंटर पे बने एंगल का एक फॉर्मूला पढ़ा होगा। यहाँ पर जो एंगल आई बनेगा ये कैसे लिखते हैं हम लोग, 90 और प्लस इसके पीछे जो भी यहाँ पर वर्टिस, वर्टेक्स है उसका हाफ, यानी कि एंगल एक्स वाई टू, ये पढ़े होंगे आपने, ठीक है। तो इसी में हम लोग वैल्यू पुट करेंगे। आई के जगह पर वैल्यू आपको दे रखा है, this is 115 and this is 90 degree plus X Y two. 90 इधर लाओगे तो 25 आएगा, तो एक्स कितना आ जाएगा, 25 का डबल यानी कि 50। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल जो है अपने पास यहाँ पर दिया गया है, in triangle P Q R P N is the median on Q R, if P N equal to Q N then what is the value of angle Q P R. मान लो मैंने ये डायग्राम ड्रॉ कर दिया, ये है पी है, क्यू है और आर है। क्यू आर पर पी एन जो है ये मीडियन है, यानी कि ये और ये लेंथ सेम हो गया। मीडियन का मतलब सामने वाली साइड को उसने हाफ हाफ कर दिया, ठीक है, तो क्यू आर को इसने हाफ हाफ डिवाइड कर दिया। और आपको पी एन और क्यू एन सेम दे रखा है। पी एन जो है ये क्यू एन के बराबर है। अच्छा, पी एन क्यू एन के अगर बराबर है तो एक तो ऐसे में डायरेक्ट फॉर्मूला आप याद रख सकते हो कि किसी भी ट्रायंगल में अगर यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करी जाए और अगर ये तीनों लाइन सेम हो जाए तो ऐसे में जो वर्टेक्स का एंगल होगा ये 90 डिग्री होगा। ये डायरेक्ट भी याद रखना, बहुत बार ये काम करता है। अब रहा कि सॉल्व कैसे करें, तो आप ऐसे कर सकते हो, जैसे ये मान लो साइड और ये साइड सेम है तो ये एंगल भी सेम होगा, क्योंकि ये अब आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया। किसी भी त्रिभुज में दो भुजाएँ सेम होती हैं तो उनके सामने के कोण भी समान हो जाते हैं, ये एक्स तो ये भी एक्स। और वही चीज यहाँ पर अप्लाई होगा, इस एंगल को अगर मैं वाई बोलूँ तो ये एंगल भी वाई हो जाएगा, क्योंकि इसमें भी ये दो साइड सेम है, ठीक है। अब त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, अगर इन सबको हम प्लस कर लें तो ये आ जाएगा टू एक्स और प्लस टू वाई, ये कितना हो जाएगा 180। तो एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा, टू कॉमन लेके डिवाइड करोगे तो 90, और ये एक्स प्लस वाई ही तो एंगल पी है जो हमसे पूछ रहा है, ठीक है। तो 90 डिग्री आप ऐसे सॉल्व कर सकते हो, लेकिन याद रहना चाहिए आपको। आगे है ट्रायंगल ओ एन पी में जो इन सेंटर है वो एल है और इन दोनों एंगल्स का सम दिया है तो ओ एल पी पूछ रहा है, ठीक है। देखिए डायग्राम मैंने ड्रॉ कर दिया, ये ट्रायंगल आपका ओ एन पी हो गया, एल जो है ये इन सेंटर हो गया और आपको दिया हुआ है ये O L P, O L P, इसके लिए मैं एल ही लिखता हूँ मान लो शॉर्टकट में, और प्लस ओ एन पी, ठीक है, यानी कि एन का और एल का सम दे रखा है, यहाँ पर एन के लिए मैं एन ही लिख देता हूँ, ये 195 डिग्री दे रखा है। और आपसे ओ एल पी यानी कि एल की ही वैल्यू पूछ रहा है कि क्या होगा। अब एक चीज़ आप समझिए कि हमें ये चीज़ तो पता है भाई कि जो एल है ये कैसे निकलेगा बताओ। एल जो है ये निकलेगा 90 और प्लस एन बाई टू से। अभी मैंने एक ये ऐसा फॉर्मूला बताया है आपको पिछले किसी क्वेश्चन में।
ठीक है, तो यहाँ से आप देखो अगर मैं दोनों साइड, हमें जरूरत किसकी है, हमें एल निकालना है तो हमें एन को एल के फॉर्मेट में लिखना होगा, तो बेहतर होगा एल बाई टू मैं दोनों साइड ऐड कर दूं। इधर भी मैंने एल बाई टू ऐड कर लिया और इधर भी मैंने एल बाई टू ऐड कर लिया। ठीक है, तो ये हो गया आपका three L by two, this is L, और इस साइड हो गया नाइन्टी और प्लस ये n plus L by two. ये कैसे लिखा जा सकता है, n plus L by two, तो एन प्लस एल के जगह पर हम वन नाइन्टी फाइव रख देंगे और बाई टू। ठीक है, तो यहाँ से कितना आ जाएगा आपका थ्री एल बाई टू की जो वैल्यू है इसको ऐड करोगे तो ये तीन सौ पिछहत्तर बटा दो आ जाएगा। दो से दो कैंसिल आउट हो गया और तीन से इसको काटोगे एक सौ पच्चीस। ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अगर क्वेश्चन नंबर नाइन की मैं बात करूं, एक ये क्वेश्चन आप कर लेना खुद से, ठीक है, होमवर्क के लिए नहीं कह सकते क्योंकि आंसर तो यहाँ मार्क्ड ही है। अभी फिर से एक आपके पास क्वाड्रिलेटरल है जो कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, A B C D, in which angle B is opposite to angle D. B जो है वो एक्स प्लस टेन डिग्री के बराबर है and D is this, what is the value X. अच्छा बताओ, बी और डी अपोजिट है और मैंने बोला कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में जो अपोजिट एंगल्स होते हैं उनका सम जो होता है वो वन एटी डिग्री होता है। तो बी और डी चूंकि अपोजिट है तो बी और डी का जो सम आएगा that is one eighty degree, right. Angle B के जगह पर हमें पुट करना पड़ेगा x plus ten and D के जगह पर two x plus thirty five, और ये किसके बराबर हो गया वन एटी के। तो ये दो और एक तीन एक्स की वैल्यू जो होगा ये दस पहले माइनस कर दो तो सत्तर में से पैंतीस माइनस करोगे तो एक सौ पैंतीस, ये तीन से काटोगे तो तीन चौके बारह और तीन पच्चे पंद्रह, एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव। आगे बढ़ते हैं, ट्रायंगल एक्स वाई जेड में आई जो है वो इन सेंटर है, ये दिया है, ये पूछ रहा है। बताओ, अभी मैंने इसका फॉर्मूला बताया ना कि 90 प्लस ए बाई टू होता है, तो इसमें ट्रायंगल जो है ये है अपने पास एक्स वाई और जेड, ठीक है, जिसमें आई जो है ये इन सेंटर है, तो यहाँ से भी मिलाओगे तो इन सेंटर हो जाएगा। आपको एक्स वाई जेड चालीस दे, चालीस दे रखा है, एक्स वाई जेड यानी कि ये वाला दे रखा है आपको एंगल चालीस, और आपसे ये पूछ रहा है एक्स आई जेड, तो यहाँ से आप लिखोगे कि ये जो आई आएगा ये नाइन्टी और प्लस इसके अपोजिट में यानी कि इसके पीछे जो एंगल बन रहा है वाई का हाफ, तो ये हो जाएगा नाइन्टी और चालीस का आधा बीस, तो नाइन्टी और ट्वेंटी कितना हो जाएगा एक सौ दस। आगे है एक त्रिभुज की भुजाएं इतना इतना है, परित्रिज्या की वैल्यू बता दो। परित्रिज्या वाला आपने फॉर्मूला पढ़ा हो, सर्कम रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है, अगर मैं लिखूं कैपिटल आर इक्वल टू तो ये होता है ए बी सी यानी कि product of the sides upon four into area of the triangle, ठीक है, ये होता है यानी कि ए बी सी बटा चार गुना में त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें निकालना होगा यहाँ पर, ठीक है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, देखो हीरोन्स फॉर्मूला हमें यूज करना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे पहले एस की वैल्यू निकाल लो, A plus B plus C by two, तो ये छः पाँच ग्यारह और नौ बीस का आधा दस हो गया, तो एरिया जो आएगा this is under root दस और इंटू दस माइनस ए यानी कि नौ, एक आएगा, दस माइनस छः चार आएगा और दस माइनस पाँच पाँच आएगा। तो ये आ गया आपका चार का जो स्क्वायर रूट है वो तो दो हो जाएगा और अंडर रूट अंदर कितना आ गया, दस पचे पचास तो पच्चीस भी बन जाएगा। तो एक पाँच बाहर कर दो और एक दो अंदर रह जाएगा, यानी कि ये टेन रूट टू आ गया। ठीक है, अब इसमें वैल्यू पुट कर दो, आर की वैल्यू ए बी सी यानी कि nine into six into five upon four into कितना है, फोर इंटू ये वाली वैल्यू हमें रखना पड़ेगा ten root two. Cancel out कर लो, अगर कुछ कैंसिल आउट हो रहा है तो, जैसे पाँच दूना दस और ये दो तिया छः, तो ऊपर आ गया नौ तिया सत्ताईस बटा चार और रूट दो नीचे है, तो आप चाहो तो रेशनलाइज कर सकते हो, लेकिन ये सत्ताईस तो नहीं कटने जा रहा है, तो ऑप्शन सी हुआ क्योंकि सत्ताईस आएगा ही आएगा। रेशनलाइज कर दो आप root two by root two से मल्टीप्लाई करके, तो एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा आपका। This is twenty seven root two by eight. ठीक है, I hope की बात आपको समझ आ रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करें और साथ ही साथ हमारे चैनल NK MATHS को सब्सक्राइब भी कर लें अगर आप यूट्यूब पे नए हैं तो। यूट्यूब पे नहीं, हमारे चैनल पे नए हैं तो ठीक है। यूट्यूब पर तो आज के टाइम में शायद ही कोई नया हो आपकी उम्र का। समान त्रिज्या वाले दो वृत्त एक दूसरे को इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि प्रत्येक वृत्त एक दूसरे के केंद्र से होकर गुजरता है। दोनों के व्यास का योग चौरासी है। उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई क्या होगी? वेरी गुड। चलो पहले डायग्राम ड्रॉ करते हैं। देखिए ऐसा कुछ डायग्राम बनेगा, दोनों एक दूसरे के सेंटर से होके पास करते हैं। ये इसका सेंटर सी वन हो गया, इसका सेंटर सी टू हो गया लेट से। अब हमें उभयनिष्ठ जीवा यानी कि जो कॉमन कॉर्ड है उसकी लेंथ बतानी है और कॉमन कॉर्ड को मैंने यहाँ पे नाम दे दिया ए बी। ठीक है, इनके डायमीटर का सम दिया हुआ है हमें। अच्छा, दोनों के डायमीटर का सम का मतलब कि एक का डायमीटर टू आर होता है तो ये फोर आर की वैल्यू हो गई एटी फोर, तो आर की वैल्यू हो गया ट्वेंटी वन। ठीक है, देखो इस कंडीशन में मैं चाहूंगा कि आप डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखो, जल्दी बनेगा। जब भी दो सर्कल्स एक दूसरे के सेंटर से होके पास करता हो तो कॉमन कॉर्ड की लेंथ अगर आपसे पूछे कि ये भी क्या होगा तो ये रूट थ्री इंटू रेडियस होता है। ठीक है, तो ये रूट थ्री आप रख लो और इंटू का रेडियस आप ट्वेंटी वन रख लो तो ट्वेंटी वन रूट थ्री आ जाएगा। बाकी अगर आपको सॉल्व करना है तो आप यहाँ से रेडियस एक ड्रॉ कर लो, ये पहला रेडियस हो गया, ये दूसरा रेडियस, और यहाँ से हाइट ड्रॉ कर लो। ठीक है, फिर हाइट की वैल्यू निकाल के और इसको हम निकाल के डबल कर देंगे, लास्ट में आ जाएगा। तो इसकी जो लेंथ बेसिकली आपको निकलेगा, आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, जैसे मान लो मैं समझा देता हूँ, आप चाहो तो यहाँ से इसको मिला दो, इसको मिला दो और इसको मिला दो। अब तीनों जो मैंने लाइन ड्रॉ किया है आपको पता है कि ये तीनों ही रेडियस है, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है। तो ये अब इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया और ये हाइट हो गया ठीक है, तो ए मान लो मैंने इसको पी लिख दिया तो ए पी हाइट हो गया। अब ए पी अगर हाइट है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में हाइट होता है रूट थ्री बाई टू और इंटू का साइड यानी कि रेडियस are, तो ये आधा ही हुआ, ए पी तो आधा ही है। अब पूरा अगर आपको ए बी लिखना है तो इसका डबल करना होगा, इसको जैसे डबल करोगे तो टू से टू कैंसिल होगा और रूट थ्री इंटू are बच जाएगा, जो फॉर्मूला मैंने डायरेक्ट यूज किया है। I hope कि आप बात समझ गए होंगे, और समझ गए तो लाइक जरूर करके जाना, ठीक है। अगला है ट्रायंगल एक्स वाई जेड है अपने पास, उसमें पी जो है वो भुजा वाई जेड पर स्थित एक बिंदु है, एक्स वाई और वाई एक्स जेड सेम है, आपको ये एंगल दिया हुआ है, वाई पी दिया है नाइन, वाई जेड पूछ रहा है। ट्रायंगल एक्स वाई जेड मैंने ड्रॉ कर दिया, पी जो है वो वाई जेड पर है, ठीक है, तो वाई जेड इस पर मान लो कोई पॉइंट पी है, ठीक है, एक्स वाई और वाई जेड सेम है, एक्स वाई और एक्स जेड ये दोनों सेम है, ठीक है। अब एक्स पी वाई आपको 90 डिग्री दे रखा है, एक्स पी वाई मान लो यहाँ से मैं इसको ड्रॉ कर देता हूँ तो एक्स पी वाई जो है ये एंगल आपको दे रखा है कि ये 90 डिग्री है, ठीक है। तो वाई जेड आपसे पूछ रहा है कि वाई जेड की लेंथ बता दो ये कितनी है। अब एक बात आप समझो जरा, यहाँ पर पहले हम वाई पी लिख लेते हैं, वाई पी भी 9 दे रखा है तो वाई से पी तक जो है ये अपने पास 9 है। ये सब इतना तामझाम करने की जरूरत नहीं है। कैसे, मान लो ये दोनों साइड अगर सेम है तो पहली बात कि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया, और आइसोसेलेस ट्रायंगल में अगर एक्स पी यहाँ पे 90 डिग्री बना रहा है इसका मतलब ये हाइट हो गया, और आइसोसेलेस ट्रायंगल में जो हाइट होता है यही उसका मीडियन भी होता है, हाइट ही मीडियन होता है। और अगर ये एक्स पी मीडियन है तो ये अगर 9 है तो ये भी 9 हो गया, और टोटल कितना हो गया 18। आई होप कि आप बात समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो ये कह रहा है कि एक समबाहु त्रिभुज एबीसी में पी त्रिभुज का केंद्रक है, एबीसी ट्रायंगल की जो भुजा है वो इतना है, बीसी से बिंदु पी की दूरी कितनी होगी। बीसी देखो ट्रायंगल एबीसी मान लो ये ए है, बी है और सी है, ठीक है। इसमें पी जो है ये सेंट्रोइड है इसका, ठीक है। तो बीसी से इसकी लेंथ यानी कि ये पूछ रहा है। अच्छा बताओ अगर मैं पूरा ही इसको मिला दूं तो आप ये बात तो समझ गए होंगे कि पूरा मिलाने से ये मीडियन बनेगा और ये पी जो है वो सेंट्रोइड ही है। तो अगर ये मीडियन है मान लो तो पी टू और वन के रेशियो में इसको डिवाइड करोगे करेगा, ठीक है। मान लो इसको मैंने एम रख दिया और ए एम यहाँ पर हाइट भी है तो हाइट आप root three by two into side से निकाल सकते हो, सिक्सटीन रूट थ्री साइड ही है, तो ये दो से कट जाएगा, आठ तिया चौबीस आ गया ए एम। और इसको दो और एक तीन के रेशियो में डिवाइड कर दो, दो और एक तीन की वैल्यू अगर मान लो चौबीस है तो एक की वैल्यू होगा तीन अट्ठे चौबीस आठ। ये आपको पता होना चाहिए कि ये इन रेडियस भी होता है, तो इन रेडियस का फॉर्मूला भी आप डायरेक्ट यहाँ पर यूज कर सकते हो, ठीक है, जो कि होता है आपका root three by two, sorry ये होता है A by two root three, ठीक है। तो यहाँ पे ए की जगह पर सिक्सटीन रूट थ्री रखते और नीचे टू रूट थ्री, इससे काट कर एट आ जाता डायरेक्ट, ठीक है। तो मैं जहाँ मुझे लग रहा है कि आपको डायरेक्ट नहीं समझ आए वहाँ पर मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसका थोड़ा सा थ्योरी भी बता दिया जाए ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। अगला अंतः त्रिज्या, अभी मैंने समबाहु त्रिभुज की अंतः त्रिज्या बताई थी कि रेडियस जो होता है ये आपका side by two root three होता है। अभी बोला था मैंने पिछले क्वेश्चन में ये side by two root three होता है। तो यहाँ पर अंतः त्रिज्या यानी आर ही फोर दे दिया और ये A by two root three है, ठीक है। तो यहाँ से अगर अच्छा देखो एक चीज और यहाँ पर इतना करने की जरूरत नहीं है, जब आपसे परित्रिज्या पूछ लिया ना समबाहु त्रिभुज में आपको ये चीज तो पता ही है कि अगर मान लो मैंने मेडियन यहाँ से ड्रॉ किया और ये सेंट्रोइड है लेट से जैसे मैंने पी लिखा था, तो इसमें जो बेस है अपना इससे पी की जो दूरी है ये आपका है इन रेडियस, और इससे जो वर्टेक्स की दूरी है ना ये है सरकम रेडियस। और आपको इनका रेशियो भी पता होना चाहिए कि आर और आर का रेशियो टू और वन का हुआ। क्यों? क्योंकि पी जो है वो सेंट्रोइड है और सेंट्रोइड मेडियन को टू और वन में डिवाइड करता है। अब इसमें इन रेडियस यानी वन की वैल्यू को फोर दे रखा है तो टू की वैल्यू चार दूना आठ हो जाएगा बस। बाकी चाहो तो ऐसे आप पूरे प्रोसेस से भी सॉल्व कर सकते थे, लेकिन इस क्वेश्चन के लिए ये तरीका ही बेस्ट है। आगे बढ़ते हैं question number seventeen, triangle P Q R is a right angle triangle, angle Q is 90 degree, PQ 12 है, QR 5 है, what is the value of cosec P plus sec R। ठीक है, एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं। मान लो ये मैंने ड्रॉ कर दिया छोटा सा, ठीक है। इसमें जो Q है वो 90 डिग्री है, तो ये P हो गया, Q और R, sorry this is R। PQ आपको 12 दे रखा है, QR 5 दे रखा है, तो 5, 12 और 13 का ट्रिपलेट होता है, तो PR हो गया 13। अब आपसे पूछ रहा है कॉसेक पी, कॉसेक साइन का अपोजिट होता है, यानी कि ये एच बाई पी होगा। कॉसेक पी इसमें एच तो 13 हो गया और इसके हिसाब से पी कौन सा होगा 5, उसके सामने वाला साइड, और प्लस सेक आर, सेक होता है कॉस का अपोजिट यानी कि एच बाई बी, ठीक है। तो आर आर के हिसाब से बी जो इससे सटा हुआ साइड है यानी कि 5, तो ये तेरह दूना छब्बीस बटा पाँच आ जाएगा। ये भी आसान है। अट्ठारह नंबर सवाल की अगर मैं बात करूं, आजा भाई, radius of and sorry radius of a circle is ten centimetre, distance of chord PQ from the centre is eight, what is the length of chord PQ। ये एक सर्कल है मान लो, और PQ जो है वो आपका कॉर्ड है, यहाँ से सेंटर से इसका जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो दे रखा है एट और रेडियस आपको टेन दे ही रखा है, तो यहाँ पे बस ट्रिपलेट लगा लो। ये देखो आधा करोगे चार और इसका आधा पाँच, तो तीन चार पाँच का ट्रिपलेट लगता है, ठीक है। यानी कि ये पाँच का डबल, ये चार का डबल, तो ये तीन का डबल छः, और ये आधा छः है तो ये भी छः होगा, और पूरा कितना होगा ट्वेल्व। आसान था।
अगला सवाल है, A is a point outside of a circle with center O, AP and AQ are two tangents of the circle. ठीक है, if AP is A square plus 14 and AQ is 239, then what is the value of A? Okay, देखो डायग्राम की जरूरत तो नहीं थी, लेकिन मैंने डायग्राम ड्रॉ कर दिया है। डायग्राम देख के एक बात समझ गए होंगे आप कि किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से अगर हम दो टेंजेंट सेम सर्कल पे ड्रॉ करते हैं तो दोनों टेंजेंट की लेंथ जो होती है वो सेम होती है। बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई समान होती है, यानी कि एपी की जितनी लेंथ होगी उतनी ही लेंथ तो होगी AQ की ना। तो ये ए स्क्वायर प्लस फोर्टीन जो है ये तो दो सौ उनचालीस के बराबर हो गया, तो ए स्क्वायर आ गया 225 और ए आ गया 15, राइट। क्वेश्चन नंबर 20, what is the length of circumference of a circle with centre O and diameter 9.8। अच्छा बताओ डायमीटर इतना है तो परिधि कितना होता है, पाई इंटू डायमीटर, तो बस इतना पाई हो जाएगा, पाई और डायमीटर 9.8। इससे आसान क्वेश्चन क्या चाहिए। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, M X is the median of triangle M N O, Y is the centroid of triangle M N O, Y X is 12, then what is the value of M X. अच्छा एक्स अपने पास मान लो ये ट्रायंगल हो गया, that is M N and O, Y centroid है, वाई एक्स आपको दे रखा है, वाई एक्स, एक्स क्या है भाई, मीडियन है, ठीक है ना। ये एम एक्स मीडियन हो गया, वाई सेंट्रोइड हो गया, वाई एक्स आपको 12 दे रखा है, तो एम और एक्स पूछ रहा है। अच्छा आप बताओ अगर वाई सेंट्रोइड है और ये मीडियन है तो ये 2 और 1 के रेशियो में डिवाइड करेगा। अब अगर 1 की वैल्यू 12 है तो इस पूरी की लेंथ 2 और 1 3 की वैल्यू कितनी होगी, 1 की वैल्यू अगर 12 तो 3 की वैल्यू बारह तिया छत्तीस। बताओ अब इससे आसान तरीका क्या चाहिए। क्वेश्चन ही आसान था बेसिकली। बिंदु Y से खींची गई स्पर्श रेखा वृत्त को X पर स्पर्श करती है, O वृत्त का केंद्र है, ओ वाई 50 है, एक्स वाई इतना है, वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। मान लो अब पहले एक सर्कल ड्रॉ करने दो मुझे आप, ये एक सर्कल बन गया, ठीक है, इसमें दोनों टेंजेंट्स, दोनों टेंजेंट्स की आवश्यकता है, ठीक है, एक्स पर वाई से खींची गई स्पर्श रेखा एक्स पर, ठीक है, चलो मान लो, और इसको भी मैंने मिला दिया और यहाँ से इसको मिला दिया। अब आप देखोगे कि ये तो 90 डिग्री हो गया पहली बात, और ये y से खींची गई स्पर्श रेखा x पर टच करती है, O इसका सेंटर हो गया। अब ओ वाई आपको 50 दे रखा है, ये 50 दे रखा है, एक्स वाई 40 दे रखा है, एक्स वाई आपको 40 दे रखा है, तो ओ एक्स पूछ रहा है रेडियस, तो बताओ ये अगर मैं जीरो काट दूं तो ये 5 है, ये 4 है, तो ये कितना होगा, 3 ट्रिपलेट, क्योंकि 90 डिग्री है ट्रिपलेट अप्लाई हो जाएगा, तो 3 4 5 है, इन पे जीरो चिपका है तो इस पर भी जीरो चिपका तो 30 आ जाएगा।
अब देखो, अगर आपको तरीके समझ आ रहे हो तो अच्छा है, अगर नहीं समझ आ रहा है तो बेसिकली आपको ज़रूरत है एक बार बेसिक से Geometry पढ़ने की, क्योंकि Geometry वो चीज़ है जिसमें बहुत सारा ट्रिक काम नहीं करता है बहुत ज़्यादा। आपको थ्योरम्स, जो इम्पोर्टेंट थ्योरम्स हैं, ठीक है, और साथ ही साथ जो इम्पोर्टेंट फॉर्मूलाज हैं, ठीक है, ये सब आपको याद रहने चाहिए तभी जा करके। और इसके साथ साथ आपको इम्पोर्टेंट ट्रिपलेट्स भी पता होने चाहिए, ठीक है, दिस, तब जा करके आप बहुत कम समय में अधिक संख्या में क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है ना। और I hope कि आप ये करोगे, आपको रिवीजन की आवश्यकता है अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो। अगला क्वेश्चन है, ट्रायंगल एन ओ पी की दो मेडियंस हैं एन ए और ओ बी, एक दूसरे को एस पर समकोण पर काटती हैं एन ए। देखो अब ये भी डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। अब देखिए डायग्राम मैंने ड्रॉ कर दिया है। ऐसे डायग्राम में जब दो मीडियंस एक दूसरे को 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं तो एक फार्मूला आप याद कर लें, जो यहाँ पे तो काम नहीं आने वाला है, मैं बस आपको रिकॉल करा रहा हूँ कि आपको याद रहे। फार्मूला क्या होता है कि जो भी बेस है यहाँ पर 90 डिग्री के सामने वाला, इसके स्क्वायर का 5 टाइम्स, यानी कि 5 times of square of N O, ये दोनों जो साइड बच गए उनके स्क्वायर्स के सम के बराबर होता है, यानी कि ये एन पी के स्क्वायर और प्लस पी ओ के स्क्वायर के बराबर होगा। ये तो इस केस में ऐसा लगता है, लेकिन यहाँ पर ये नहीं लगने वाला है। यहाँ पर आप सीधा-सीधा समझो, अगर हमें ए ओ की वैल्यू बतानी है, ये 90 डिग्री है तो डेफिनेटली अब इसमें सारे एंगल्स ही 90 डिग्री होंगे, ये भी 90 डिग्री हो गया। अब ये एंगल अगर 90 डिग्री है, यहाँ वाला एंगल अगर 90 डिग्री है ये, तो इसमें आपको दो चीज़ों की आवश्यकता होगी। अगर ए एस और एस ओ पता हो तो ए ओ हम इजीली निकाल सकते हैं, क्योंकि ए ओ जो है ये इक्वल टू होगा square root of S A square और प्लस एस ओ स्क्वायर, यही होगा, हमने पाइथागोरस लगा दिया। अब एस ए कैसे निकालेंगे, आपको पता है कि ये 2 होगा तो ये 1 होगा, क्योंकि एस तो सेंट्रोइड है यहाँ पर। अगर ये सेंट्रोइड है, सेंट्रोइड कैसे है, क्योंकि मीडियंस जहां पर कट करते हैं वो पॉइंट सेंट्रोइड होता है, और मीडियन को ये 2 और 1 के रेशियो में डिवाइड भी करता है। तो पूरा ए एन अगर 3 है तो ए एस 1 होगा। ए एन की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, देखो ए एन को हम 3 मान रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन में ए एन 15 दे रखा है, तो 1 की वैल्यू 5 हो जाएगा और यही ए एस की वैल्यू है, तो ए एस 5 हो गया, यहाँ से 5 निकल गया। ऐसे ही पूरा बी ओ अगर 3 है तो केवल एस ओ कितना होगा, 2, ये 2 होगा और ये 1 होगा, ठीक है। तो ये 2 और 1 3 की वैल्यू बी ओ 15 है, तो 1 की वैल्यू 5 हो जाएगा, तो ये भी कितना हो गया 5, ठीक है। सॉरी ये 5 नहीं होगा, ये 10 होगा ना, क्योंकि यहाँ पर ये 2 था, तो ये वैल्यू 10 होगा। मैं अलग से एक ट्रायंगल ड्रॉ ही कर देता हूँ यहाँ पर, देखो ये इस टाइप का एक ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है, इसमें यहाँ पे 90 डिग्री है और ये चीज़ आपको 5 दे रखा है, ये 10 और ये पूछ रहा है, तो आप लिखोगे अंडर रूट दस का स्क्वायर सौ माइनस पच्चीस पिछहत्तर और पच्चीस, पच्चीस या पिछहत्तर है ना, तो पच्चीस का पाँच हो जाएगा, प्लस होगा सॉरी, तो 125 आएगा, क्योंकि 90 डिग्री का सामने वाला निकाल रहे हैं ना हम, तो ये फाइव रूट फाइव आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, 24 नंबर सवाल, त्रिभुज पी क्यू आर में ओ जो है वो अंतः केंद्र है यानी कि इन सेंटर है, पी ओ आर 120 है तो पी क्यू आर कितना होगा। देखो मैंने ऐसे ट्रायंगल ड्रॉ कर दिया, ठीक है, पी क्यू और आर, ओ इन सेंटर है यहाँ पे, तो मैंने ऐसे मिला दिया, ये ओ हो गया, और आपको पी ओ आर दे रखा है यानी कि ये एंगल दे रखा है 120 और ये पूछ रहा है। आपको पता होगा कि पी ओ आर जो होगा ये 90 और प्लस क्यू बाई टू होगा, इसके अपोजिट में जो भी एंगल है वर्टेक्स पे। पी क्यू पी ओ आर आपको 120 दे रखा है और माइनस का 90 और ये हो गया क्यू का आधा, 90 माइनस करोगे तो 30 दूना 60 आएगा, क्यू की वैल्यू 60 आएगी। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन भी मैंने इस वीडियो में कर रखा है। त्रिभुज की माध्यिकाओं के प्रतिच्छेदन बिंदु को क्या कहते हैं, केंद्रक कहते हैं, केंद्रक यानी कि सेंट्रोइड। ठीक है, अभी मैंने बताया ही था। इन सेंटर क्या होता है, जितने भी इंटरनल एंगल के बाइसेक्टर होते हैं उनका जो कटान बिंदु होता है, जैसे मान लो ये मैंने ट्रायंगल बना दिया, इसके ये तीनों एंगल बाइसेक्टर हो गए, तो इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा ना वो होगा इन सेंटर। ठीक है, वैसे ही ऑर्थो सेंटर जो होता है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो होते हैं उनका जो मीटिंग पॉइंट होता है वो ऑर्थो सेंटर होता है। अगला क्वेश्चन है आपका सेवन जो है वो रेडियस है और सेंटर पे जो एंगल है वो सिक्सटी है। चाप की लंबाई आपने पढ़ा होगा two pi r theta by three sixty और इंटू का टू पाई आर, तो आप लिखोगे थीटा सिक्सटी बाई थ्री सिक्सटी और टू पाई आर सात है तो टू पाई आर कितना होगा चौवालीस। ये बात याद रखना, रेडियस जब सेवन हो तो टू पाई आर यानी कि सरकमफ्रेंस जो होता है ये फोर्टी फोर है और जो एरिया होता है मीन्स पाई आर स्क्वायर ये कितना होता है वन फिफ्टी फोर। ठीक है, आप निकाल के भी चेक कर सकते हो। तो इसे छः बार कटेगा और ये बाईस बटा तीन आएगा, दो से ऊपर नीचे कैंसिल आउट करोगे। Question number twenty seven, in a cyclic quadrilateral E is opposite to this. देखो अब ये क्वेश्चन मैं नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ऐसा क्वेश्चन मैंने बहुत सारा कर दिया। ठीक है, अभी मैंने बोला था कि अगर ये दोनों अपोजिट हैं तो दोनों का जो सम होगा ई का और जी का ये 180 होगा। अब बताओ जब ई 95 दे रखा है तो जी कितना होगा, 180 माइनस का 95 यानी कि ये 85 आएगा। अब इससे आसान क्वेश्चन क्या चाहिए। एक समकोण त्रिभुज में सबसे लंबी भुजा 26 है, अन्य भुजाओं में से एक कितना है तो तीसरी भुजा। बताओ अगर आपने पाँच बारह तेरह का ट्रिपलेट याद रखा है तो आपसे दो भुजा दे रखा है, तीसरा पूछ रहा है, एक तेरह का डबल दे रखा है छब्बीस, एक बारह का डबल दे रखा है चौबीस, तो जो बच गया वो पाँच का डबल बच गया दस।
क्वेश्चन नंबर उनतीस जो है, एक जीवा PQ द्वारा परिधि पर आंतरिक कोण जो है वो 90 डिग्री है, वृत्त की त्रिज्या 15 है, तो PQ की लंबाई कितनी होगी? देखो जीवा जो है PQ और अगर परिधि पर ये 90 डिग्री बना दिया, इसका मतलब कि PQ जो है वो क्या हो गया, डायमीटर हो गया, व्यास हो गया ये। क्योंकि किसी भी सर्कल में एक डायमीटर ही ऐसा है, डायमीटर बनने का मतलब कि अब ये सेमी सर्कल हो गया और सेमी सर्कल में बना हुआ जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है, ठीक है। तो 90 डिग्री देने का मतलब कि जो PQ है वो क्या हो गया, डायमीटर, व्यास। तो हमें व्यास बताना है, जब रेडियस 15 है तो डायमीटर उसका डबल होगा यानी कि 30। देखो सब याद रखने की चीज़ें हैं, अगर आपको थ्योरम्स याद हैं अच्छे से तो आप ज़रूर सॉल्व कर पाओगे। ट्रायंगल ABC में AB जो है वो 20 है, BC is 16, AC is 12 है। अब ये कह रहा है कि इसमें अंकित वृत्त की त्रिज्या 4 है, तो त्रिभुज ABC का एरिया बता दो कितना है, ठीक है। बताओ एसएससी वालों ने कितना दिमाग चलाया है। मैंने ये जैसे ट्रायंगल बनाया, डायग्राम ड्रॉ किया, मेरे दिमाग में एक बात आया कि भाई जो 20, 12 और 16 है ये तो ट्रिपलेट्स हैं, आपको याद होगा 3 4 5 का ट्रिपलेट, इनको इन्होंने 4 टाइम कर रखा है। ये तीन चौके बारह आ गया, चार चौके सोलह आ गया और पाँच चौके बीस। देखो 12, 16 और 20, 12, 16 और 20, यही तो दिया है। और अगर ये ट्रिपलेट्स हैं यानी कि ये जो ट्रायंगल है ये क्या होगा, अपना एक समकोण त्रिभुज हो गया, ठीक है। ये आप मान लो कि ये 12 है, ये 16 है और ये 20 है। और अगर इसकी एरिया ही बतानी है तो इसके अंदर वृत्त यानी कि सर्कल देना, उसका रेडियस देना, ये तो सब आपको बस क्या कहें भ्रमित करने के लिए दिया हुआ है। आप डायरेक्ट यहाँ से एरिया निकाल सकते हैं कि ये वन बाई टू हो गया, बेस सिक्सटीन और हाइट हो गया आपका ट्वेल्व। दो से काटोगे तो ये छः बार में कट जाएगा और सोलह छक्के छियानवे। बताओ कितनी आसानी से निकल गया। आगे बढ़ते हैं, आगे नहीं बढ़ सकते हैं, क्यों नहीं बढ़ सकते? क्योंकि ये आखिरी क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने बहुत कोशिश की आगे बढ़ने की, लेकिन पीपीटी में अगला पेज आया ही नहीं, ठीक है। और अगर मैं और ज़्यादा कोशिश करूंगा तो बस वाइट पेज ही आएगा, ब्लैंक पेज जिसको आप कह सकते हैं। तो वीडियो जिसने भी दिल थाम कर लास्ट तक देखा उसको बहुत बहुत धन्यवाद। जीवन में बहुत आगे बढ़े और जल्द से जल्द नौकरी लग जाए भाई आपकी, या फिर जिस काम के लिए आप वीडियो को देख रहे हो वो काम सफल हो, बस ये कहना चाहते हैं, ठीक है। वीडियो को लाइक करके जाना है जिन्होंने भी लास्ट तक देखा है, चाहे आप डाउनलोड करके देख रहे हो या जैसे भी वीडियो को आकर लाइक करें और साथ में अच्छा सा प्यारा सा कमेंट भी करें। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, यानी कि पार्ट टू में। Thank you for watching the video. Share कर देना वीडियो को, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना और इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर लेना, क्योंकि वहां पर मैं आने वाला हूं अब लाइव। तो अगर लाइव किसी से, किसी को मुझसे बात करना है तो आप इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कर लीजिए। आईडी है मेरा NK MATHS, ठीक है, इंस्टाग्राम पे भी NK MATHS.